हेलो फ्रेंड्स मैं नीरु जिंदल शिरी हरी क्रोटे नीटिंग चैनल की तरफ से आप सबका अपने चैनल पे स्वागत करती हूं देखें आज मैं आपके लिए एक बेबी स्वेटर लेकर आई हूं देखें ये बहुत ही सुंदर है और इसे बनाना भी बहुत ही असान है ये शिक्स मंद से लेकर डेड़ साल के बच्चे के लिए है आप इसको सभी साइजिस में बना सकते हैं इससे बड़े चोटे सभी के लिए आप इसको बना सकते हैं इसके लिए देखिए मैंने ये तीन प यह बनानी भी बहुत असान है, बिल्कुल सिंपल है, इसका मैंने पैटरन बनाना सिखा भी दिया है पहले, उसका भी मैं लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगे, और मैंने इस वीडियो के अंदर भी आपको यह डिजाइन कैसे सेट होगा, वो भी मैंने ब से लाइक करें, जिन्हों ने अभी तक हमारे चैनल को सस्क्राइब नहीं किया, मुझे पता है, बहुत से लोगों ने अभी तक चैनल को सस्क्राइब नहीं किया, प्लीज सबसे पहले आप चैनल को सस्क्राइब करें, ताकि जो भी नई वीडियो अपलोड होती है, उसकी न ना करें चलिए हम इसे बनाना स्टार्ट करते हैं इस बीडियो के अंदर मैंने सिरफ इसकी ये उपर की कोटी बनाई है चेकंड बीडियो के अंदर मैं इसकी टोपी और इसके मोजे बनाना बताऊंगी आपको और थर्ड बीडियो के अंदर मैं आपको इसकी पजामी बनाना बताऊंगी चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं देखिए इसको स्टार्ट करने के लिए हमने 42 फंदे डालनी है नीडल पे देखिए 42 फंदे डालने के बाद हमने फर्स्ट फंदे को हमने बिना बुना उतारना है और सारे फंदे जो हैं आगे हमारे इनको हमने उल्टा उल्टा बनाना है देखे हम आठ सलाई इसी तरह से उल्टी उल्टी बनाएंगे अगर आपको थोड़ा कम चाहिए तो आप अच्छी ये सलाई भी बना सकते हैं से विखिए 6 तरफ हैं ऑपनाते हैं कैसे आपको पता सलाई को निकाल कर बनाते हैं जिस एक मारी चार लाईने बन बन जाएंगी पता तरफ से उल्टा बनाएंगी और उल्टी तरफ से भी हमने उल्टा बनाना है गी है किस तरह से हमारे पास जी मेंने 6 चे सलाई SUR तीन लाइन बन गई हैं अगर आपने इतना रखना है तो आप इतना भी रख सकते हैं देखिए हम इतना ही रख लेते हैं छे लाइन अब हमने पहले तो इसके जो हमारे बॉर्डर वाले फंदे हैं छे उनको बनाना है देखिए अभी हमने यहां पर बटन होल बनाना है तीन फंदे हम उल्टे बना लेंगे अब हमने क्या करना है देखिए हम उल्टा बना रहे हैं तो धागे को उस साइड ले जाकर दो का एक करना है इस तरह से यह हमारा बटन होल बन गए इसको थोड़ा सहलका सलूज रखना है तांकि हमारा बटन थोड़ा असानी से आजाए इस धाके को अब आगे के फंदे देखें मारे 3, 2, 5 हो गए ये हमारा 6, 6 फंदे हमारे फट्टीगी हो गए हैं और ये हमारा बटन होल हो गया है देखें अब हमने हमारे पास जितने सलाईपे फंदे हैं इनको हम सीधा सीधा बनाएंगे ये सारे फंदे सीधे बना लेने हैं हमने उल्टी सलाई हमने सारी उल्टी बना लेनी है तो फिर आगे हम इसका डिजाइन स्टार्ट करते हैं देखे ये हमारा सीधी साइड आ गए है हम ये हमारा फंदा है छे इनको हम बना लेंगे एक दो तीन चार देखे हमारा बटन होल बन गया है पांच और छे देखे छे फंदे बनाने के बाद इस पिंक अधागे को हम पीछे की साइड कर देंगे और देखे इस फंदे को मैंने यहाँ पे नोट लगा लिया है इसको हम अपनी तरफ ले आएंगे देखे अब हमने क्या करना है पहले फंदे को हम उल्टा बनाएंगे फिर दूसरे फंदे को भी हमने उल्टा बनाना है देखे डिजाइन बहुत ही आसान है बस थोड़ा साप इसको ध्यान से देख ले अब हमने इस फंदे को उतार लेना है बिना बुने दागे को पीछे करेंगे इस फंदे को भी बिना बुने उतारेंगे फिर ये धागे को अपनी तरफ लाऊंगी और इसको भी बिना बुने उतारेंगे देखे तीन फंदे हमने बिना बुने उतारें कुछ नहीं किया धागा आगे पीछे कर दिया है अब हमने उससे next fourth फंदे को उल्टा बनाना है और fifth को भी उल्टा बनाना है देखे इस तरह से हमारे पास जो तीन pink फंदे आगे इनको हमने बिना बुने उतारा है देखे पहले इसको उतार लिया दागे को सेड ले गए अब इसको उतार लिया दागे को अपनी तरफ ले आए अब इसको उतार लिया अब आगे के दो फंदे हमने इस रॉयल ब्ल्यू कलर से बना लेने है देखे अब हमने इसको उतारा दागे उससे ले गए फिर फंदे को उतारा दागे में अपनी तरफ ल दना दीने हैं जाजह द SARAH उसस साइड को उतारा मेरी को ثय अब इसको फिर उतारेंगे जागे को अपनी तरफ ही रखना है जब हम ये बलू वाले फंदे बनाई विए इस तरह से इसको उतारा धागा उससाट इसको उतारा अब ये दो पंदे हमने बना लिए दो सलाई की बुंती हैं, बहुत ही असान है, इस तरह से, इसको उतारेंगे, धागे को पीछे, इसको उतारेंगे, धागे को अपनी तरफ ले आऊंगी, इसको उतारेंगे, और लास्ट वाले फंदे को हमने उल्टा बनाना है, देखिए हमने एक फंदा तो लास्ट उल्टा रखना है साइड में बनाने के लिए अगर साइड में हम इना बुना उतारेंगे तो हमारा इस साइड से यह चोटा हो जाएगा देखिए इस तरह से हमारी यह फर्स्ट सलाई बन गई है गो हम मिंट इस्की उल्टी सलाई पर आ गई हैं टेकि क्या करना हैं सीधा बनाते हुए जाना है देखिए चलाई थो हमारी उलरी हैं बाट हमएशको सीधा बनाएंगे देखिए सीधा दाया देखिय सीधा ले बनाया इस petites तरह किर्म पास्टे पार आप अब धागे को अपनी तरफ लाओंगी, देखिए इस अफंदे के यहाँ पर धागा है, जैसे दिखाई दे रहे हैं वैसे ही करना है, अब उस साइड ले जाओंगी और इस धागे को उतारूंगी, धागे को हमने उस साइड ही रखना है क्योंकि हमने बलू फंदे बनाने हैं, यह दोनों फंदे बना लिए, अब धागे को अपनी तरफ करूंगी मैं, इसको उतारूंगी, धागे को सुरी, इसको उस साइड ही रखना है, इसको उतारूंगी, अब धागे को अपनी तरफ लाओंगी, देखिए इसको फिर उतार दिया, धागा उस साइड ले गई, इसक जैसे बनाते हैं, हमने वैसे बनाना है, उतार लिया, इसको भी उतार लिया, दागे को उस साइड, इसको भी उतार लिया, अब हमने सीधे बनाने हैं, दोनों फंदे, एक, दो, देखिए, अब हमने उसको उतारा, इसको भी उतारा, दागे को उस साइड, इसको भी उतारा, द लिए दागा नहीं आया तो इसको हमने इसी तरह से उतारना है इस पर आया है तो हमने दागे को अपनी तरफ लेना है इसको उतार लिया दागे को उस साइड और इसको उतार लिया अब ये दोनों फंदे हमने बना लेने है एक और दो देखिए इसको उतारा दागे को अपनी इसको भी उतारा, यह दोनों सीधे, इस तरह, बहुत ही असान है, दो सलाई का ही डिजाइन है, देखे इस तरह से, अब इस फंदे को, देखे धागे को सौरी, अपनी तरफ ले याऊंगी मैं, देखे इस साइड लाना है, फिर पिंक को हम इसके उपर से बनाएंगे, तांकि यहाँ पर फिक्स हो जाए, और यहाँ पर कोई होल ना पड़े, देखे यहाँ इस तरह से, अब यह हमारे उल्टे फंदे हैं, बार्डर के, इनको हमने उल्टा बनाना है, यह हमारी डिजाइन की दो सलाईती, इस तरह से बन गई है, देखे अब हमने क्या करना है, पिंक ध बुना उतारेंगे, तीन, चार, पाँच और छे बना लिए धागे को उस साइड ले जाएंगे, अब हमने सीधा बनाना है, अब कुछ नहीं करना, सारे फंदों को हमने सीधा सीधा बनाते जाना है, देखिए, अब हमने चार सलाई निकालनी हैं, सीधी उल्टी, ये हमारी सीधी और फोर्त सलाई हमारी उल्टी, इस तरह से हमने ये डिजाइन बनाना है, फिर से दुबारा डिजाइन स्टार्ट करेंगे हम, देखिए, हमने इसकी चार सलाई इस तरह से बना दी हैं, सीधी और उल्टी बनाते हुए, देखिए, अब हमने इसकी चार सलाई बना दी हैं अब हमने इस धागे को पीछे कर देना है और बलूवले को आगे करेंगे हम देखेhem पहले हमने दो उल्टे बनाए थे एक डो दो उल्टे बनाए अब इस फंदे को हमने उतार लेना है देखे इस तरह से, धागे को पीछे करेंगे, अब इसको उतारना है, धागे को अपनी तरफ करेंगे, इसको उतारेंगे, अब हम आगे दो फंदे बनाने हैं उल्टे, अब इसको उतारेंगे, धागे को उस साइड इसको उतारेंगे, ध दो फंदे बनाएंगे देखी यह हमारी लाइन ऊपर की ऊपर आती जाएगी जैसे जैसे डिजाइन बनेगा अच्छा लगता जाएगा इसको उतारा धागे को पीछे अब इसको उतारा धागे को अपने तरफ अब इसको उतार लिया अब दो नो फंदे बनाने हैं हमने इस त दो देखिए अब हमने इसको उतार दिया धागे को पीछे अब इसको अब इसको एक और दो एक बार तो हमने उसी तरह से उतारना है धागा पीछे ले गए अब इसको उतार लिया धागा अपनी तरफ लाए अब इसको उतार लिया धागे को अपनी तरफ ही रखना है और दो उल्टे बना लेने हैं, इसको उतारेंगे दागा उस साइड, इसको उतारेंगे दागा अपनी तरफ इसको उतारेंगे और एक उफंदा उल्टा बना लेंगे, देखे जब हम दूसरे पार्ट से बनाएंगे तो हमारा ये आपस में मिल जाएगा और एक डबी बन जाएगी इ देखें, उल्टी सलाई में हमने वैसे ही करना है, इसको सीधा बनाते हुए, इसको सीधा बनाया, इसको उतार दिया, इसके उपर हमारा धागा है तो, इसलिए हमने इसको अपनी तरफ किया, इसको उतार दिया, धागे को उस तरफ किया, देखें, इन फंदों को उतारना वैस और इसको हम सीधा बनाएंगे one two अब इसको उतारेंगे धागे को अपनी तरफ इसको उतारेंगे धागा उससाइड उनाव सीणे विसको सिर्फे पोरा डजाइन करना है देखे इस तरह से इसके भी 4-4 शलाई हमने डाल देनी है देखिए अब हमने इसके अंदर वैसे मैंने अभी 3 डेजाइन बनाई है देखिए अब हमने इसके अंदर बटन होल बनाना है देखिए 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 और जब हम देखिए इसकी 9 वाली जो लाइन स्टार्ट करेंगे देखिए आप यहां से काउंट करें एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ जब आठ लाइन नहीं यहां पे कंप्लीट हो जाएं तो उसके बाद हमने यहां पे बटन होल भी बनाते जाना है साथ-साथ इसका भी हमने ध्यान रखना है देखिए बटन होल कैसे बनाया था मैंने पहले तीन फंदे उल्टे बना लिये थे फिर उसके बाद धागे को साई ले गए क्योंकि हमने जाली बनानी है और दो का एक करना है हमने बढ़ाने नहीं इसको थोड़ा सा इस तरह से कर दें ताकि यह लूज हो जाए इस तरह से आप जब नो लाइन आठ लाइन हो जाए नाइन लाइन स्टार्ट होगी जब तब हमने सोला सलाई डाल कर सतार्वी सलाई में हमने यहाँ पे बटन होल के लिए बनाना है अब भी हमने, मैंने 3 design बनाए हैं, 5 design मैं और बनाऊंगे, सारे total 5 design बनाने हैं अभी, फिर मैं आगे बताऊंगी क्या करना है, देखिए हमने ये 5 design बनाने के बाद, इसकी अंदर हमने 4 च्रेसलाहीख का difference रखा था, उसके बाद हम 6 च्रेसलाही डालेंगे, और कुछ नहीं हमन से बने करना पांच एक दो तीन चार पांच यह चार बनाना इसका इस तरह से हमारा नीचे का पार्ट इतना इसका इसका ही इकठा ही बनेगा जब हमारे सारे पार्ट प्रोया कठ्टे बन जाएंगे उसके बाद बनेगा देकि अब हम इसका दूसरे वालá के फ्रंट का दूसरा पार्ट बनाएंगे इसकी पट्टी इस साइड आई है मैं यहाँ पर हमारा धागा देखिजांसे हम Sut्ट करते इसकी प्ट्टी हम इस साइड बनाईवें दूसरे वाले की Εhalf साइड बनाएंगे अब हमने इस साइड नहीं बना रहा है हम इस साइड पट्टी बनाएंगे जह इसका इस तरह से बनाते हुए चले जाएंगे उल्टए-ftаты कि इसके अंदर भी हमने 42 फंदे ही डाले हैं और 6 फंदे हम फट्टी की रखेंगे वो हम इस साइड रखेंगे देखे पहले हम इस पार्ट में हमने इस वाले पीस की अंदर पहले हम बिना बुना फंदा उतार थे ते क्योंकि हमारी पट्टी इस साइड थी अब हमारी पट्टी इस साइड है तो हमने बिना बुना फंदा इस साइड रखेंगे पूरी सलाई हमने इसी तरह से उल्टा बनाते हुए बना लेनी है यह आगे का हमारा दूसरा पल्ला है देखे हमने इसको भी अब हम इसको भी नाबुने उतारेंगे यहां से इस साइड हम फट्टी रखेंगे देखे पहले हमने यहां पर छे सलाई डाली थी तीन लाईनी हमने बना दिती छे सलाई डालने के बाद हमने इसके अंदर एक सीधी और एक उल्टी सलाई डाली थी टोटल हम आठ सलाई बना लेती हैं छे सलाई उल्टी उल्टी सात्वी सलाई सीधी और आठ्वी सलाई हम उल्टी पहले हम मैं इसको बताती हूँ आपको यह छे सलाई बना कर बताती हूँ कि हमने फट्टी इस साइड कैसे रखनी है देखिए हमने इसकी छे सलाई बना ली ही तीन लाइन बन गई है हमारी और ये सात्मी सलाई है ये मैंने सीधी सीधी डालनी है देखिए अब हमने यहाँ पर इस साइड फट्टी के फंदे रखेंगे छे फंदे छोड़ लें आप कि इनको हमने उल्टा बनाना है ये वाले सारे फंदे हमने सीधे बनाए सात्मी सलाई में और अब हमने ये बॉर्डर के फंदे हम उल्टे बनाएंगे छे देखिए इस तरह से क्योंकि देखिए हमारा ये इस साइड आ जाएगा हमारा बॉर्डर और यह इस साइड आ जाएगा तो हमने इस फट्टी को इस साइड रखना है उल्टी सलाई हमारी उल्टी हो जाएगी फिर मैं आपको इस साइड डिजाइन का भी बताऊंगी कि हमने इस साइड डिजाइन कैसे रखना है देखे हमने इस साइड डिजाइन रखना है हमारी फट्टी इस साइड है देखे अब हमने क्या करना है देखे इस साइड लास्ट पे हमने एक फंदा बनाया था प्लू का तो हम यहां पर भी देखे इसको हम इस साइड से पहले तो हमने फट्टी के पास से डिजाइन स्टार् इसको आप नोट लगा लेए पहले फंदे को हमने ऊल्टा बना था इस धागे से आप इसको पहले फंदे को हमने ऊल्टा बना लिया इसको हम ने उतारलिया धागे को पीछे किया, अब इसको उतारेंगे, धागे को अपनी तरफ करेंगे, अब इसको उतारेंगे, अब हमने दो फंदे बनाने है, अब इसको उतार दिया, धागा उस साइड कर दिया, फिर इसको उतारा, धागा अपनी तरफ इसको उतारा, अब एक, दो, दो फंदे उ इसको उतार लिया, धागा उस साइड, इसको उतारा, धागा अपनी तरफ अब इसको उतार लिया, एक, दो, दो फंदे उल्टे बनाएं, इसको उतारेंगे, धागे को पीछे, इसको उतारेंगे, धागे को अपनी तरफ आगे, इसको उतारेंगे, और इसको एक और दो, दो बनाएंगे देखी इसको उतारेंगे दागा उस साइड इसको उतारा धागा अपनी तरफ अब इसको उतारा अब हमने एक और दो दो उल्टे फंदे बनाए इसको उतारेंगे धागा उस साइड अब इसको उतारेंगे धागा अपनी तरफ अब इसको उतारा अब आगे दो फ को पीछे इसको उतारेंगे धागे को अपनी तरफ आगे इसको उतारेंगे आदेखिए हमारे पास दो सीधे बच गए यहां पे भी हमने दो से स्टार्ट किया था दो उल्टे फंदे बनाएंगे देखिए अब हमने क्या करना है हमारा पिंक दागा जो था वो यहीं पे छूट गया इस सेड जब हम बनाते थे तो हमारा यहीं पे रुक जाता था अब हमें इस साइड में दो धागे लगाने पड़ेंगे पिंक पॉडर के लिए देखिए देखिए और यहां पे पिंक दागे को हमने लगाना है पिंक त्रड और लगा लिया है अब हमने इसको उल्टे फंदों से यह हमने इसका बर्डर बनाना है इसको हम यहीं पे छोड़ दिया करेंगे अब उल्टी सलाई पी हमने देखिए फ्रंट्स हमने यह पार्ट बना लिया है मैंने इसका इस साइड वाला पार्ट भी हमने बना लिया है देखिए इसके अंदर भी हमने एक, दो, तीन, चार, पांच पांच, चार-चा सलाई के बाद डिजाइन डाला फिर छे, छे सलाई के बाद हमने 6 डिजाइन डाले इसके अंदर भी इसी तरह से किया था देखे यह हमारी बटन पट्टी है इसके उपर आएगी देखे इस तना यह हमारा हो जाएगा देखे उसके बाद हमने यह इसका बैक का पार्ट बनाया है इसके बैक के पार्ट के लिए हमने देखे इसके अंदर मैंने 42,42 फंदे डाले थे टॉटल हमारे पास 42 जोड हो गए थे इसके अंदर मैंने 39 जोड डाले हैं 78 फंदे देखे 6 फंदे हमने पिछली साइड में कम लगाने हैं क्योंकि हमारी जो 40 होती एक दूसरे के ऊपर आ जाती है तो हमारे टॉटल काउंट इतनी होंगे देखे यह हमने 39 फंदे डाले हैं तो इसके अंदर देखे हमने उसी तरह से ही पहले चया सलाई बनाने हैं बॉर्डर बनाना है यहां चया पे डिज़ाइन के बनाते हैं दो ब्लू इसके अंदर हमने एक एक ब्लियो रखा था इसमें दो दो ब्लिव आ गए है हमारे एक सलाई में चला गया तो हमारी ये डिजाइन एक जैसा ब्राबर हो जाएगा सलाई के बाद देखिए इसके अंदर भी हमने उतना ही बना ली है इस पार्ट को बना कर हमने इसको भी चोड़ दिये हैं देखिए इसके लिए हमें आगे सर्कुलर नीडल की जुरूरत होगी आजकल मार्किट में मिल जाते बड़े असानी से कोई दिक्कत नहीं आते वो भी आप दस नंबर की ले ले देखिए हमने ये दोनों पार्ट आगे और पीछे के दोनों पार्ट हो गए है देखिए हमने उतना ही पीस बनाना है देखिए उसके बाद हमने बाजू बनानी है देखिए बाजू की अंदर हमने 18 जोड लगाने है 36 फंदे 18 जोड इसके अंदर भी हमने वो ही करना है सबसे पहले 6 सलाई उल्टी उल्टी डालनी है हमने juntos चीजी पुल्टी निंकाले कर हमने डिजाइन स्टार्ट करना है हमने यहाँ पर डिजाइन स्टार्ट करना है यहां पर दो-दो हमारे ब्लू के फंदे ही आएंगे देखिए हमने इस तरह से इसको बनाते जाना है हर छे सलाई डालने के पाद सात्मी सलाई में हमने इसको फंदा बढ़ाना है एक इस सड़ एक इस सड़ दूनों साइडों पर बढ़ाने है हमने देखिए हम जब फंदा बढ़ाएंगे तो एक फंदा इधर बढ़ाना एक इधर बढ़ाना है छे सलाई डालने के वाद सात्मी सलाई में फीर बढ़ाना है छे सलाई डालेंगे सैवंत सलाई में फीर बढ़ाएंगे इस तरह से जब तक हम यहाँ पर आ जाएंगे यहां एक दो तीन चार डिजाइन बनाने के बाद पहले हमने डिजाइन उतने ही बनाने है जितने हमने दोनों आगे के पल्लों में बनाए है पहले एक दो तीन चार पांच डिजाइन चार चार सलाई डालते हुए फिर छे चार सलाई डालते हुए हमने छे डिजाइन बनाने ह बाजु में भी हमने उतनी ही लंभाई रखनी है देखे इसकी अंदर हमने क्या करना है यहाँ पर आकर जब हमारे यह पाप लेंगे इत्िना हो जाता है कि सभी को हमने बरबर डालना है देखिए मैं इसको सर्कूलर नीडल में डाल रखा है है इसके अंदर में बताूंगं कैसे हमने इस पाठ को मिलाना है देखिए अब हम इसकी दूसरी वाजु इना लेते हैं उसके लिए मैंने फंदे डाल ले है हमने किसी तरह से बना लेनी हैं दोनों बाजु 2 पीस बनेंगे हमारे फ्रंट के मौरे तक प्राइन की यह निजपि एक और का पार्ट एक हमारी बाजु कि एक हमारी दूसरी बाजु कहा ये पहले रैडी करेंगे उसके बाद मैं आपको बताऊंगी कि हमने इसको कैसे रेंज करना है कैसे इसको सलाई में आके पीछे डालना है और फिर कैसे उपर बनाना है पहले इसकी बाजू भी हम बना लेते हैं दूसरी वाली देखिए इस तरह से हमारे सारे पीस कंप्लेट हो गए है यह देखिए मैंने यह दस नंबर की सर्कुलर नीडल ली है यह वायर वाली होती है देखिए इसकी अंदर मैंने सारे डाल दी हैं देखिए सबसे पहले हमने इस साइड का फ्रंट पार डालना है जिसके अंदर हमने य दूसरी वाली बाजू डालनी है, दूसरे पार्ट में बाजू डालनी है, फिर तीसरा उसके बाजू के बाद हमने बैक पॉर्शन डालना है, जो बैक पार्ट है, बैक पार्ट के बाद हमने फिर से बाजू डालनी है, उसके बाद फिर जो इस साइड का फ्रंट पार्ट है, ह अब हमने देखिए इस तरह से पहले सभी पाट आप सर्कुलर नीडल में डाली देखिए यह तक्रीबन सभी जगा पे मिल जाती है अब हम ने देखिए इसके अंदर हुआ कि अब हमने इसको इस तरह से पकड़ना है नीडल को इस तरह से जी हैं ॉ जी साइड हमारा ढा के ऐसे बटन पत्ता जिए आदय हैं वहां सी शटार्ट करना है लिकिस अगर हम इससे इधर से स्टार्ट करेंगे तो हमारा यह उल्टा होगा हम इसको सीधी साइड से स्टार्ट करेंगे देखे सबसे पहले हमने बार्डर के फंदे उसी तरह से बनाने हैं जैसे हमारे पास है कि बटन होल हमने उसी तरह से बनाते जाना है आठ आठ दो चार छे आठ यह लाइने छोड़कर हमने बटन होल बनाते जाना है इसको हमने द्यान रखना है आगे यह हमारे बटन पट्टी के बन गए हैं अब हमने क्या करना है दिखे दो फंदे सीधे दो फंदे उल्टे इस तरह से हमने बनाना है दो फंदे सीधे दो फंदे उल्टे इस तरह से हमने यह अबसे हमने हमने दो फंदे दो फंदे कर दो फंदे दो फंदे इस एंगे बनाना है कि कि दो उल्टे आ गई हमारे अब हमने इसको आगे सरकार लेना है कि अब हमने सारे पार्ट इनको अब एक बनाएंगे सारा उपर से हमारा जो है एक ही बनेगा कि यहां पर हमारे दो उल्टे आई इस साइड के हम दो सीधे ले लेंगे सारा इसी तरह से हमने करते जाना है सारे पीस लेते जानी है दो सीधे दो उल्टे बनाते हुए हमने ये सलाई पूरी कंप्लीट करनी है दिखे फिर मैं आगे बताती हूँ आपको इसी तरह से जब हमारे ये कंप्लीट हो जाये तो तो इसको सारा यहां तक हमने इसी तरह से बनाना है दो सीधे दो उल्टे करते हुए पूरा सलाही कबर करेंगे उसके बाद में आपको बताऊंगी देखिए हमारे इस साइड भी दोनों फंदे सीधे आ गए है फट्टी के साथ अब हमने फट्टी के फंदे बनाने है उल्टे देखिए अब हम इसको तर्न करेंगे इस तरह से अब हमारी यह उल्टी साइड आ गई है देखिए यह सारे एक हो जाएंगे सारे फंदे आप देखिए हमारी उल्टी से लाई है अब हमने पहले बार्डर के फंदे तो वैसे ही बनाने है उल्टे कि छे फंदे बाडर के होगे अब हमारे पास देखे ये दो इस साइड सीधे दिख रहे हैं तो इस साइड उल्टे दिख रहे हैं हमारे पास जैसे फंदे जिस साइड जैसे दिखते हैं वैसे हमने बनाने हैं देखे ये सीधे दिख रहे हैं तो इनको सीधे बनाना है उल्टे सीधी सलाई में भी सीधे दिखने वाले सीधे उल्टे दिखने वाले की उल्टे दिख रहे हैं उल्टे बना लो सीधे दिख रहे हैं सीधे बना लो देखे इस साइड से भी हमने यही करना है जब फिर सीधी साइड आए जाएगी सीधे पर सीधा बनाना है उल्टे पर उल्टा बनाना है देखे इस तरह से करते हुए हुमारे दो सलाईयों से एक लाइन बनेगी हमने इस तरह करते हुए बारा लाइने बनानी है चौबी सलाई 12 लाईने बनाएंगे 24 लाईयों से हमारी 12 लाईने बन जाएगी इस तरह से आपने सीधी उल्टी सलाई इसी तरह से निकालनी है देखिए उल्टे पर उल्टा बनाते जाएं सीधे पर सीधा बनाते जाएं हमने कोई भी खटाने बढ़ाने नहीं है अभी इसके अंदर आप 12 लाइने 24 सलाई तक इसी तरह बनाते जाएं इसको फिर उसके बाद मैं बताती हूं कि आपको क्या करना है इसके अंदर और आपने बटन पट्टी का जूरूर दियान लखना है जब हमारे पास यहां आठ हो जाएं लाइने तो आपने यहां पर बटन होल बनाना है इस तरह से आप बनाते जाएं अब तक देखे एक दो तीन चार पांच बन गए हैं आगे वी आप इसको बनाते जाएं राठ हाट के बाद इसका आपने ध्यान रखना है यहां पर बटन हमने बंद नहीं करने यह से बन जाएगा देखिए हमने यहां पे इसके अंदर मैंने आपको बदाय था कि हमने एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो बारा बारा लाईने बना लेने हमने चौपिस लाई देखिए इस तरह से बन जाएगा अपना यह बाजू आ हमारे देखिए यह दोनों फ्रंट के पल्ले इस तरह से अब देखिए हमने इसको आगे क्या करना है देखिए अब हमने क्या करना है देखिए यह हमने जो बटन होल बनाने वो हमने उसी तरह से बनाते जाना है जब हमारे आठ लाईने यहां पर कंप्लीट हो जाएं फट्टी के फंदे हम उसी तरह से बनाएंगे अब हमने क्या करना है देखिए हमारे पास यह दो फंदे सीधे हैं इन दोनों सीधों फंदों को हमने एक करना है सीधा बनाते हुए यह दो उल्टे हैं इनका दोनों का दो उल्टे फंदों का हमने एक उल्टा फंदा बनाना है दागा पीछे करेंगे दो सीधे फंदे हैं, इन दोनों सीधे फंदों को सीधा बनाते हुए एक सीधा करना है इनको हमने उल्टा करना है दोनों को दोनों का एक करना है उल्टा बनाते हुए इस तरह से दागाव साइड करेंगे दो सीधे फंदे दो सीधे फंदों का एक सीधा बनाना है दो का एक करते जाना है पर जैसे फंद है वैसे ही करना है दो उल्टे हैं तो दो उल्टों का एक दो सीधे हैं तो दो सीधे का एक इस तरह से दागा अपनी तरफ दो उल्टे का एक उल्टा हो गया दोनों कठे लेने हैं इस तरह से इस तरह से हमने बनाते जाना है देखिए उपर से हमारा ये अब सारे फंदे जितने भी हमारे पास अब हाफ हो जाएंगे इस तरह से करते हैं उल्टी सलाई में हमने इस तरह से पहले आप ये एक सलाई बना लें देखिए अब हमने ये सलाई बना ली है उल्टी सलाई पे साइड पे आ गई हैं हम अब हमने बार्डर के वैसे ही बनाने है अब हमारे पास पहले हमारे पास दो सीदे दोल्टे थे अब हमने दो का एक दो सीदे का एक सीदा बना दिया दो उल्टे का एक उल्टा बना दिया किस तरह से दो सीदे का एक सीदा बनाया दो उल्टे का एक उल्टा बनाया अब हमारे पास देखिए एक सीदा एक उल्टा दागा उससेड़ की यह सीदा दागा अपनी तरफ उल्टा इस तरह से हमारे पास अब एक सीदा एक उल्टा हो गया है अब इसकी भी हमने इसी तरह बनाते हुए बारा लाइने बनानी है, एक लाइन हमारी बन गई, अब एक सीधा उल्टा बनाते हुए, बारा लाइने, चौबी सलाई हमने इसके भी इसी तरह बना लेनी है, फिर मैं आगे आपको बताऊंगे क्या करना है, देखे, अब हमने देखे इसके अंदर, एक, दो, तीन, चार, प बना लेंगे, जैसे बनाते हैं, अब हमने फिर से, दो, दो फंदे का एक फंदा बनाना है, आप इस साइड से बना दें, देखे, यह सीधा फंदा है, सीधे को पीछे से आप डालने, इस तरह है, दो फंदे को, एक सीधे में और एक उल्टे में, पीछे से, देखे, पीछे से नीडल डालने, दोनों फंदों के, फिर हम बना देंगे, इसको सीधा, देखे, इस तरह से बन जाएगा, दो का एक करते हुए, इस तरह है, सारे फंदों का हमने अब दो का एक करना है अब बस हमारा ये गले की हम लाइने बनाएंगे इसकी इस तरह से करते वे पूरी लाइन आप कम्प्लीट कर ले देखिए इस तरह से यह हमारा हो गया है देखिए इतने लंबाई बन जाएगे इतना बाट यहां से देखिए यह हमारा जो बच्चे का मोड़ा होता है वह हो जाएगा इतना काफी हैं हमारे लिए बनाना देखे हमने सीदे और हुए दोनों में से नीडल को पीछे से डाल कर सीदा बनाना है इससे दो का करने है देखे इस तरह ऑंकटी देखे फंदे इस तरह से आजाए अगर्म इसको इस तरह बनाएंगे तो उल्टा फंदava इसके ऊपर से आ जाएगा इस करके आप इस तरहां से बना के पूरे फण्दे दोका एक कर लें, फिर मैं बताती हम देखी, अब हमारे पास मैंने दोका एक किया, हमारे पास ये एक सिंगल बच गया, तो आप इसको सिंगल ही बना दे देखिए उसके बाद यह हमारे फट्टी के फंदे इनको हमने उल्टा ही बनाना है इस तरह से अब हम उल्टी सलाई पे आ गए हैं देखिए अब मैं आपको इसके टोटल फंदे काउंट करके बताऊंगी मैं दो दो को एक गिनूगे एक बार एक दो तीन चार पांट छे साथ आठ नो दस ग्यारा बारा तेरा चोदा पंदरा सोला स्तारा स्तारा अठारा उन्निस बीस इकिस बाइस तेईस चौविस पच्चिस चबिस स्ताइस अठाइस उननतिस तीस इकतिस बतिस तेतिस चौनतिस पैनतिस चतिस सैन्ति अठति उन्ताली चाली और इक्याली 41 फंदे हैं हमारे पास देखें हमारा गले का बॉर्डर बनेगा इसके अंदर 41 जोड यहाँ पे भी हमने इतने लगाया था देखिए हमारे को इतना गला तो चाहिए है बेबी के लिए यह हमने 42 फंदे बनाए थे यह हमारे पास 41 फंदे हैं देखिए अब हमने क्या करना है 40 के तो जैसे हम बनाते हैं वैसे उल्टे बनाएंगे अब सारे फंदे आप उल्टे बना दीजिए जितने भी हमारे पास हैं 41 यह होगा हमारे पास 82 होगे हमारे टोटल 41 जोड और 82 फंदे सारो को हमने उल्टा ही बना दीना है अब देखिए अभी साइड तो प्लेन आएगा बट जब हम दूसरी सलाई डालेंगे नई तो फिर हमारे उल्टा आना स्टार्ट हो जाएगा अब हमने उल्टी उल्टी डालते हुए इसके अंदर देखिए हमने इसके अंदर चार लाईने बनानी है आठ सलाई की चार लाईने बनानी है उल्टी उल्टी की जब इधर से हमें चार लाईने दिखाई देने लगजे यहाँ पी अभी तो हमें कोई दिखाई देने नहीं लगी है इसकी क्योंकि हमने यहां से सीधा बनाया तो इधर से उल्टा बनाएंगे तो इधर हमें सीधा ही दिखाई देगा जब हम इधर से स्टार्ट करेंगे तो उल्टी-उल्टी हमने यह सलाई निकालकर उसके बार आठ सलाई और डालनी है उल्टी-उल्टी इतना बना ल है उल्टी साइड में हमने इसको बंद करना है देखिए हमारा जो जी बीना हुआ फंद है इसको यहां से नहीं हम करेंगे देखिए इसको बीन उतार कर इस तरह से फिर इसको हम इस पर ले लेंगे अब 2 का एक कर दें तांकि यह थोड़ा से टाइट हो जाए देखिए अब इ करते हुए देखि इसको इस निडल पर लेने इसको साथ में लें दो का एक कर दीं इस तरह से हमने पूरे टोटल फंदे बंद कर देने हैं सारे फंदे आप बंद कर दीजिए देखिए इस तरह से यह गला बंद कर रैडी हो गया है देखिए अगर आपका हाथ लूज है तो आप इसको 12 नंबर की नीडल पे बनाएं गले को में देखिए इस तरह से यह हमारे यहांपे बटन होल है यहांपे नीचे की फटकीपर हम बटन लगा देंगे तो इस तरह से बनकर आ गई है यह कितने सुन्दर लग रही है यह इसकी बाजू बन गई है इस तरह Depois K पूरी यहां तक इसकी हम सिलाई करेंगे वाजू से लेकर पूरी वाजू को सिलते हुए इसको नीचे यहां तक हम इसकी सिलाई कर लेंगे दोन्हों सइडों पूरह आप two hour लगा लीजिये है कि पहुत सुंदर बनकर ready हो गई है मैं इसके साथ केで बून से लगा दिए बनाना तर्फि गाल this के माइने बनाना बताव झूझा झीस के इसके अंदर इसकी इसकी वाउंदर यह बटन लगा दिये इस तरह से लग रही है और injury value देखिए इस तरह से नीचे से और देखिए इसकी इस तरह से ये बैक है इसकी बहुत ही सुंदरल बन कर नहीं आई है अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई प्लीज आप इसे लाइक कीजिए अगर आपको ये पसंद आया तो मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर भी जुरूर बताईए तांकि मैं फिर और भी नहीं नहीं वीडियो आपके लिए बनाऊं सुन्दर सुन्दर तरह की थाथ की चौताइए तरह का याझर आपके लाग थानए सक्ते हमते की की बनाओभ अ मुझे बनाओव तरह का वद प्लीकैंश पास का उिक चेली है आपको ये प्लीकैंश कखले हमाइं सूताईट अगर बा मुझे के इसम आपको झाल